नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए KnowledgeGATE channel को और बेल आइकन को दबाइए इस चैनल की सारी लेटेस्ट वीडियोस तुरंत देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित और स्वागत करता हूं इस वीडियो सीरीज में जहां हम डिस्कशन करेंगे operating system पर। तो दोस्तों इस वीडियो में बड़े ही बेसिक से बात स्टार्ट करूंगा। पहले समझेंगे operating system की हमको क्या ज़रूरत है, उसकी क्या डेफिनेशन, क्या परिभाषा है, या हार्डवेयर है, उसके बाद आप बोल सकते हैं यूज़र है, एप्लीकेशन प्रोग्राम्स है, उन सब के बीच में operating system क्या करता है और कहाँ एग्जैक्टली फिट होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और एक एक करके पॉइंट समझेंगे। तो स्टार्टिंग में बोलता हूं कि operating system is a system software. तो जैसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, उस तरह operating system भी एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। अब क्या खास बात है इसकी, तो पहला पॉइंट जैसे यहाँ लिखा है, it acts as a intermediary between the hardware and the user. तो अगर हार्डवेयर यानी कि जिसको हम computer बोल सकते हैं, एक हार्डवेयर मान लीजिए हमारे पास है और यूजर मान लीजिए हम खुद हैं, तो बोलते हैं कि उन दोनों के बीच में इंटरमीडिएटरी का काम दोस्तों करेगा कौन, operating system. मतलब देखिए पहला सवाल समझिएगा, क्या हम हार्डवेयर को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं कि नहीं, क्या operating system यूज करना हमेशा ज़रूरी है? तो देखिए आंसर सही पूछिए तो मुझे बोलना चाहिए कि नहीं, आप हार्डवेयर को चाहें तो डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करना दोस्तों ना ही कन्वीनियंट होगा और ना ही एफिशिएंट होगा। मतलब ना तो ये काम आसान होगा, क्योंकि अब लॉजिक समझिएगा, हार्डवेयर एक कॉम्प्लेक्स मशीन है। एक आम आदमी जब computer को इस्तेमाल करता है तो उसको नहीं पता एग्जैक्टली सीपीयू कैसे काम करता है, मेमोरीज कैसे काम करती हैं, रजिस्टर्स हैं, बसेस हैं, बहुत सारा लॉजिक है। आप चाहें तो मशीन लैंग्वेज यूज करके देखिए हार्डवेयर को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, बट अगर आप ऐसा करेंगे तो पहली बात तो ये काम करना बहुत मुश्किल है और कुछ ही सिलेक्टेड पर्सन्स होंगे जिनको इतना नॉलेज होगा जो उस हार्डवेयर को डायरेक्ट एक्सेस कर सकें। अगर आप कर भी पा रहे हैं तो हार्डवेयर इतना कॉम्प्लेक्स और दोस्तों यहाँ पर इतने सारे रिसोर्सेज हैं कि वो जो एक्सेस होगा वो एफिशिएंट नहीं होगा। मतलब उदाहरण के लिए एक बात समझिएगा, चाहे वो कोई भी हार्डवेयर है, ये बात सिर्फ computer की नहीं है। अब मान लीजिए एक गाड़ी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो गाड़ी एक कार जिसको हम बोल सकते हैं एक हार्डवेयर है जिसमें बहुत सारा मैकेनिज्म है, उसमें इंजन है, उसमें एयर कंडीशन है, उसमें अलग अलग फैसिलिटीज़ हैं। अब एक बात समझिएगा, हमारे पास सिर्फ एक बटन है, हमको पता है भाई ये बटन दबाएंगे तो एसी चल जाएगा, हमको नहीं पता अंदर क्या प्रोसेस है, क्या मैकेनिज्म है, क्या उस बटन के भी एसी का इस्तेमाल किया जा सकता है। भाई कोई मैकेनिकल इंजीनियर होगा, उसको इतना नॉलेज होगा थर्मोडायनेमिक्स का, एयर कंडीशन का, रेफ्रिजरेशन का, वो जानता होगा उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं। क्या बिना स्टीयरिंग के, बिना गियर बॉक्स के, बिना क्लच के, पैंडल्स के उस कार को एक्सेस किया जा सकता है? जी ऑफकोर्स किया जा सकता होगा, लेकिन डायरेक्टली अगर आप मशीन को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे दोस्तों तो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होगा। तो गाड़ी के संदर्भ में अगर बात करें तो स्टीयरिंग है या कोई भी बटन एक तरह का इंटरफेस ही तो है जिसके थ्रू आप उस मशीन को एक्सेस कर सकते हैं। और सारी बात छोड़ दीजिए, एक सिंपल सा एग्जांपल एक स्विच का।
आपको फैन चलाना है, आपने जाके एक स्विच दबाया, तो जो वो स्विच है दोस्तों वो एक तरह का इंटरफेस हुआ हमारे और फैन के बीच में। क्या बिना स्विच का इस्तेमाल किए भी फैन को कंट्रोल किया जा सकता है? अब मान लीजिए दो वायर हम डायरेक्ट ले लेते हैं और जब फैन चलाना होगा वायर को जोड़ेंगे, बट ऐसा करना कन्वीनियंट और दोस्तों एफिशिएंट नहीं होगा, because बहुत बार और हर आदमी को उसका इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो देखिए बहुत ही सरल और बहुत ही मज़ेदार बात है कि आप हार्डवेयर को क्या डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। मैं कह रहा हूँ जी हाँ साहब कर भी सकते हैं, लेकिन अगर करेंगे तो ना वो एक्सेस कन्वीनियंट होगा ना एफिशिएंट होगा। तो हम अपने और हार्डवेयर के बीच में दोस्तों किसको बैठा देते हैं? operating system को। अब ये एक हमारा आदमी है और इसको हार्डवेयर को इस्तेमाल करना पूरी तरीके से आता है। तो अब मुझे जो भी काम करना होगा, मैं हार्डवेयर को ना बोल के हार्डवेयर पढ़ने की मुझे जरूरत नहीं है, मैं जो ऑर्डर हूं वो किसको दूंगा? operating system को। और operating system पूरी तरीके से उस हार्डवेयर को यूज करके उस ऑर्डर को जो है एग्जीक्यूट करेगा, है ना। तो जो सबसे बेसिक बात दोस्तों समझने वाली है वो ये कि operating system क्या है। भाई एक तरह का सॉफ्टवेयर है, एक प्रोग्राम है जो यूजर और हार्डवेयर के बीच में लगाया जाता है। और हम समझ रहे हैं कि ऐसा क्यों किया जाता है, because हम हार्डवेयर को कन्वीनियंस और एफिशिएंसी के साथ इस्तेमाल करना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि हार्डवेयर को यूज, देखो साइंस का दोस्तों यही मजा है कि साइंस का इस्तेमाल करने के लिए या साइंस का यूज करने के लिए, उसका मजा उठाने के लिए उसको पढ़ना जरूरी नहीं है। अब अगर आप एक एयर कंडीशन ला के लगा देते हैं और बटन दबाते हैं तो आपको भी उतनी अच्छी और ताज़ी और ठंडी हवा मिलेगी जितनी कि एक मैकेनिकल इंजीनियर को मिलती है। लेकिन हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि उसके अंदर क्या क्या प्रोसेस इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना। तो देखिए यही मैं यहाँ बोल रहा हूँ, हार्डवेयर अगर यूज़ करने लायक या बहुत आसान नहीं होगा तो उसको यूज़ करना दोस्तों बहुत मुश्किल होगा। तो यहाँ हमने लगाया एक operating system और operating system की मदद से अब इस हार्डवेयर को जो है हम बहुत सरलता से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में, resource manager. Manage resources in an unbiased fashion both hardware and software. अब देखिए एक बात समझिएगा, जैसे मैं पहले पॉइंट में भी आपको याद दिला रहा था, जो हार्डवेयर है दोस्तों या जो computer है, अब मैं सिर्फ हार्डवेयर की बात नहीं करता, मान लीजिए एक सिस्टम है, इसके पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, जैसे CPU है, मेमोरी है, सिस्टम बसेस हैं, रजिस्टर्स हैं, या सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज भी हो सकते हैं, सीमाफोर्स, फ्लैग्स हैं, उसकी बात बाद में करेंगे, लेकिन एक सेट ऑफ रिसोर्सेज हैं। अब ध्यान से समझिएगा, अगर यूजर डायरेक्टली इन रिसोर्सेज को इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा तो देखिए ये मैनेजमेंट करना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि जैसा मैं पहला पॉइंट आपको बोल रहा था, पहले तो हमें आता ही नहीं होगा कि मशीन लैंग्वेज में डायरेक्ट या हार्डवेयर लैंग्वेज क्या है जिसके थ्रू उन रिसोर्सेज को एक्सेस किया जाता है। दूसरा दोस्तों समझिए, रिसोर्सेज इतने सारे होंगे कि आप उसको जल्दी जल्दी मैनेज नहीं कर पाएंगे। मतलब फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि हमने एक computer पे, एक हार्डवेयर पे operating system इंस्टॉल नहीं किया, कोई एप्लीकेशन प्रोग्राम इंस्टॉल नहीं किया और डायरेक्टली मशीन लैंग्वेज यूज करके हम कोई मूवी देखना चाहते हैं। अब हमने सारा कोड समझ लिया मशीन लैंग्वेज में कि कैसे मूवी को प्ले करना होगा, कौन कौन सी फंक्शनैलिटी होगी, बट आप समझिएगा जब एक मूवी प्ले हो रही होती है एक लैपटॉप या computer के अंदर तो क्या क्या काम हो रहा होगा।
सिस्टम में फैन रोटेट हो रहा होगा सो that system को ठंडा रखा जा सके, पेज फॉल्ट हो रहे होंगे, स्क्रीन का ब्राइटनेस मेंटेन हो रहा होगा, इतने सारे प्रोसेस दोस्तों पैरेलली रन हो रहे होंगे कि अगर वो सारे काम हम खुद करने की कोशिश करेंगे तो मूवी कैसे देखेंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? तो देखिए सबसे मजे की बात क्या है, तो operating system के बारे में बोल सकते हैं कि भाई दोस्तों ये हमारा एक रिसोर्स मैनेजर है। अब अगर रतन टाटा ये सोचते हैं कि सारी फैक्ट्री जाके वो खुद ही मैनेज करेंगे तो इतने सारे बिजनेस जो टाटा एम्पायर चला रहा है वो नहीं चला पाएगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक मैनेजर रखना पड़ेगा। तो दोस्तों जो operating system है ना, ये अब हो गया हमारा मैनेजर। और जो भी एप्लीकेशन प्रोग्राम से अभी बात करूंगा, जो यूजर जो भी काम करना चाहता है, मान लीजिए आप एक मूवी देखना चाहते हैं तो एक प्रोग्राम है VLC media player उदाहरण के लिए, उसके थ्रू आप देख रहे हैं। आप कोई फाइल कोई काम कर रहे हैं, कोई टेक्स्ट लिख रहे हैं तो मान लीजिए ऑफिस के थ्रू, MS office के थ्रू आप ऐसा कर रहे हैं। तो आपकी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स को जो जो रिसोर्सेज चाहिए उसका जो मैनेजमेंट है, जो बुक कीपिंग है दोस्तों, वो भी कौन करता है? Operating system. तो operating system इस बात का पूरा ख्याल रखेगा किस एप्लीकेशन को कितना रिसोर्स चाहिए। तो पूरा जो मैनेजमेंट है हमारी दोस्तों कोई टेंशन ही नहीं रह जाएगी, वो सारी मैनेजमेंट भी कौन करता है? Operating system. आखिरी पॉइंट देखिएगा, It provides a platform on which other application programs are installed. ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है। एक बात समझिएगा, जैसा अभी मैं आपको एग्जांपल बता रहा था, हार्डवेयर पे आप बहुत सारे एप्लीकेशंस एक साथ चला रहे हैं। मान लीजिए आप मूवी भी देख रहे हैं, आप ब्राउजिंग भी कर रहे हैं, आप कोई टेक्स्ट भी लिख रहे हैं, नंबर ऑफ प्रोसेस आप एक साथ कर रहे हैं। हर प्रोसेस को दोस्तों रिसोर्स चाहिए होगा। अब मजे की बात यह है, अगर सारे के सारे प्रोसेस या एप्लीकेशन प्रोग्राम जिसको हम बोलते हैं वो हार्डवेयर को एक्सेस करेंगे तो दोस्तों उसमें सिंक्रोनाइजेशन करना बहुत मुश्किल होगा। जैसे बोलते हैं ना, एक सिस्टम में सिर्फ एक ही गुंडा हो सकता है और हमारे सिस्टम का गुंडा दोस्तों कौन है? Operating system. तो हम क्या करते हैं, हम सारे के सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स को डायरेक्ट हार्डवेयर को एक्सेस नहीं करने देते, because resource तो शेयर्ड है और अगर हर कोई एक साथ एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो पक्का क्लैशेस होने वाले हैं, प्रॉब्लम होने वाला है। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, हार्डवेयर के ऊपर सिर्फ operating system को इंस्टॉल करने वाले हैं और फिर सारे के सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम operating system के ऊपर इंस्टॉल करेंगे। अब देखो उससे एडवांटेज क्या होगा, कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम जो है operating system के अलावा वो किससे बात नहीं कर सकता, हार्डवेयर से। हर किसी को ओएस से रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। इससे हमारा एडवांटेज क्या, देखिए जिसको बोलते हैं सिंगल विंडो ऑपरेशन। हार्डवेयर को सिर्फ एक ही आदमी एक्सेस कर सकता है, वो कौन है? Operating system. तो बाद में दोस्तों कोई प्रॉब्लम हुई तो आपको जाके किसका कॉलर पकड़ना है? operating system का। आप समझ रहे हैं, अगर एक बैंक है, बैंक के अंदर एक लॉकर है और लॉकर की चाबी जो है वो 10 आदमी के पास है और मान लीजिए किसी ने लॉकर से पैसे निकाल लिए और चाबी से ही लॉकर खोला गया था, हमको नहीं पता पैसे किसने निकाले, प्रॉब्लम है क्योंकि मैनेजमेंट में बहुत सारे आदमी के पास अथॉरिटी है। बट अगर चाबी एक ही आदमी के पास होगी तो सिर्फ उस आदमी को कंट्रोल करके उस लॉकर को अच्छे से मैनेज किया जा सकता है। तो ये जो हार्डवेयर है दोस्तों, इसकी चाबी हम सभी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स को ना देके सिर्फ किसको देने वाले हैं? operating system को, और बोलेंगे भाई सबको तू मैनेज करना, अगर बाद में कोई प्रॉब्लम होगी तो हम आके operating system को पकड़ेंगे, क्योंकि हम बोलने वाले भाई हार्डवेयर को मैनेज करने की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ आपकी थी, है ना। तो देखिए एक बात समझिएगा दोस्तों, operating system को डिफाइन करने के लिए ऐसा कोई स्टैंडर्ड डेफिनेशन नहीं है। किसी भी बुक में आप देखें तो हर राइटर अलग अलग तरीके से इस बात को एक्सप्लेन करता है, बट यहाँ देखिए तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे मैंने कॉन्सेंट्रेट करने की कोशिश की है। पहला कि operating system एक इंटरमीडिएटरी है यूजर और हार्डवेयर के बीच में, और ये भी मैंने बताने की कोशिश की कि उस इंटरमीडिएटरी की जरूरत क्यों है। पहला, क्या मैंडेटरी है? नहीं साहब, आप चाहे तो डायरेक्ट भी एक्सेस कर सकते हैं, बट डायरेक्ट एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो आप ये भूल जाएंगे आपने मशीन बनाई क्यों थी, क्योंकि एक्सेस करना बहुत मुश्किल और एफिशिएंटली नहीं कर पाएंगे। तो हमें एक इंटरमीडिएटरी चाहिए। दूसरा, रिसोर्स मैनेजमेंट। जितनी भी रिसोर्सेज हैं दोस्तों वो इतनी सारी और इतनी कॉम्प्लेक्स है कि हम डायरेक्ट अगर मैनेज करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा। तो हम सारी की सारी रिसोर्स मैनेज करने की जो ठेकेदारी है, है ना, जो लीडरशिप है, वो हम किसको देते हैं? operating system को, और बोलते हैं भाई हमारे बिहाफ पे आप सारे रिसोर्स मैनेज करोगे, चाहे हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं चाहे सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज हैं। और आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि बाकी सारी एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के लिए दोस्तों ये बेसिक का काम करेगा, बेस का काम करेगा। तो हार्डवेयर पर सबसे पहले सिर्फ operating system दोस्तों इंस्टॉल होगा और बाकी सारी जो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं वो operating system से बात कर पाएंगे, वो डायरेक्ट हार्डवेयर से बात नहीं कर पाएंगे। सो that system में क्लैरिटी होगी, मैनेजमेंट आसान होगा, क्योंकि सिर्फ operating system ही जो है वो हार्डवेयर को इस्तेमाल कर पा रहा होगा। इसको और थोड़ा सा बेहतर तरीके से समझने के लिए एक एब्स्ट्रैक्ट व्यू देखते हैं दोस्तों पूरे सिस्टम का, जहां देखते हैं कि हार्डवेयर में एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं, यूजर्स हैं, तो उस सारी चीज में operating system अब कहां फिट होता है। तो चलिए दोस्तों इस डायग्राम पे एक बार ध्यान देते हैं। इसको बोलते हैं abstract view of a system. तो पूरे सिस्टम का आप अगर एक व्यू देखें तो देखिए सबसे बेस में, जिसको मैं लेवल 0 भी बोल सकता हूं, हमारे पास है computer हार्डवेयर, है ना। अब देखिए इस computer हार्डवेयर के ऊपर हमने क्या इंस्टॉल कर दिया है? Operating system. तो अगर ये है लेवल 0 तो देखिए लेवल 1 पर हमारे पास आएगा operating system, और आप देख पा रहे होंगे कि बाकी कोई भी डायरेक्टली हार्डवेयर को एक्सेस नहीं कर सकता, हर किसी को operating system के थ्रू होकर ही जाना पड़ेगा, because पूरे के पूरे हार्डवेयर पर operating system का दोस्तों कंट्रोल होगा। और देखिए उसके बाद ऊपर आप देखेंगे तो मान ले सकता हूं लेवल 2, यहां बोल सकते हैं सिस्टम या एप्लीकेशन प्रोग्राम्स। देखिए सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम्स को दो तरीके से डिवाइड करते हैं, बोलते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन। सिस्टम मतलब जो डायरेक्टली सिस्टम मैनेजमेंट में काम करते हैं, जैसे कंपाइलर है, असेंबलर है, डिवाइस ड्राइवर्स हैं, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। बाकी कोई भी एप्लीकेशन आप बना रहे हैं, MS office है, कोई गेम है, VLC media player है, ये सब सिंपल एप्लीकेशंस हैं। तो देखिए वो कोई भी सॉफ्टवेयर है, मैंने सब एग्जाम्पल लिखे, जैसे मान लिया कंपाइलर है, असेंबलर है, MS office, कोई गेम है, need for speed, whatever it is, ये दोस्तों जितने भी एप्लीकेशन प्रोग्राम होंगे ये देखिए सबके सब operating system से बात कर रहे होंगे, इसमें से कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम डायरेक्ट हार्डवेयर को एक्सेस नहीं कर सकता। और इस तरह का मैनेजमेंट हमने क्यों किया है, वही जैसे हमने लास्ट अभी बात की थी थोड़ी देर पहले, ताकि हार्डवेयर को बेहतर तरीके से कंट्रोल किया जा सके, कोऑर्डिनेशन बनाया जा सके इन सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के बीच में, because अब इस पूरे सिस्टम का गुंडा सिर्फ एक ही है दोस्तों, वो है operating system. और देख रहे हैं लास्ट में आपके पास यूजर्स हैं, तो एप्लीकेशन प्रोग्राम अपना तो कुछ काम कर नहीं रहे हैं, यूजर्स जब कुछ करना चाहते हैं तो वो एप्लीकेशन प्रोग्राम्स के थ्रू अपनी बात रखते हैं। तो अब देखिए मान लीजिए कोई यूजर है जो let me से मूवी देखना चाहता है, तो वो यूजर जो है VLC media player को प्ले करेगा, जाके वहां पे मूवी को प्ले करने की इंस्ट्रक्शन दबाएगा और चाहेगा कि मूवी प्ले हो। अब ये मीडिया प्लेयर आपके बिहाफ पे बोलेगा operating system से कि सर हमको हार्डवेयर पे मूवी प्ले करनी है, प्लीज हमको ऐसा करने के लिए फैसिलिटेट करें, अलाउ करें। और ऑपरेटिंग सिस्टम्स जो हार्डवेयर को कंट्रोल कर रहा है वो जाके हार्डवेयर के ऊपर मूवी प्ले करके आपको दिखाएगा। तो मेरे ख्याल से पूरा दोस्तों सिस्टम आपको समझ आया होगा। तो देखिए एक बात समझिएगा, ये वीडियो का बेसिक रीजन क्या है, डेफिनेशन रटनी नहीं, कंसेप्ट समझना है हमको। तो operating system का बेसिक क्या आइडिया है, पूरे सिस्टम में वो कहाँ फिट हुआ। अब मेरे ख्याल से इसकी आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हुई होगी कि operating system जो है हार्डवेयर को मैनेज करने के, बेहतर तरीके से मैनेज करने का एक तरीका होगा। तो दोस्तों इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और अगली वीडियो में बात करूंगा आपसे गोल्स और फंक्शंस की। ये क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है कि भाई operating system का क्या गोल है और operating system की क्या फंक्शनैलिटीज या क्या फंक्शंस है। और बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं difference between goals and functionalities. तो थोड़ा सा आप विचार करिए कि गोल्स और फंक्शंस क्या होंगे या क्या होने चाहिए। और मैं बहुत ही जल्दी हाजिर होऊंगा अगली वीडियो के साथ, जहां दोस्तों हम डिस्कशन करेंगे goals and functions of operating systems पर। तब तक के लिए धन्यवाद।